जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे आप अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न खुद कैसे देख सकते हैं, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे लोग दोस्तों अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न किसी और व्यक्ति से भरवाते हैं और बाद में उन्हें ध्यान नहीं होता है कि हम अब अपनी आईटीआर को कैसे चेक करें। तो उसके लिए सबसे पहले आपको income tax dot G O V dot in की वेबसाइट पर आ जाना है। जैसे दोस्तों इनकम टैक्स के पोर्टल पर आप आ जाएंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। राइट साइड ऊपर आपको दोस्तों लॉगिन और रजिस्टर का ऑप्शन दिखाई देगा। आप ऑलरेडी रजिस्टर तो होंगे ही, हम ये मान के चलते हैं, तभी तो आपकी इनकम टैक्स की रिटर्न भरी होगी। तो हम सिंपली दोस्तों लॉगिन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो enter your user ID, user ID आपका पैन नंबर भी हो सकता है और आपका आधार नंबर भी हो सकता है। तो हम हमारा जैसे ही पैन नंबर डाल के कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो हमें इस बॉक्स पर टिक लगाना पड़ेगा और इसके बाद में हमें हमारा पासवर्ड डालना पड़ेगा। दोस्तों बहुत सारे लोग उनको पासवर्ड भी नहीं पता होता कि उनका पासवर्ड क्या है। तो फॉरगेट पासवर्ड नीचे एक ऑप्शन आ रहा है, उसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको अपना वापस से पैन नंबर डालना है, फिर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो तीन ऑप्शन दोस्तों देंगे। ई फाइलिंग ओ टी पी मतलब जो पहले आपने अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दे रखी थी उस दोनों के ऊपर ही ओटीपी जाएगा। बाद में आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछ करके नया पासवर्ड आप बना सकते हैं। डिजिटल सिग्नेचर दोस्तों आपके पास है अगर, बहुत सारे लोगों को कोई लेना देना नहीं होता है डीएससी से, तो ये भी आपके काम का नहीं है। आधार ओटीपी पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, जनरेट ओटीपी करेंगे, क्लिक करेंगे, I agree करेंगे, जनरेट आधार ओटीपी पर क्लिक करेंगे दोस्तों। तो जैसे आप अपना यहाँ पे आधार ओटीपी डाल के वेरीफाई करेंगे तो आपसे नया पासवर्ड ये पूछ लेगा। हम मान के चलते हैं कि आपको अपना पासवर्ड पता है, नहीं पता है तो आप इस प्रोसेस की सहायता से अपना जो पासवर्ड है चेंज कर सकते हैं। तो हमने दोस्तों यूजर आईडी और पासवर्ड डालने के बाद में इनकम टैक्स का पोर्टल ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे आपको इनकम टैक्स का पोर्टल ऐसा दिखाई देगा। आपको सेकंड नंबर ऑप्शन दोस्तों e file income tax return पर चले जाना है। फाइल इनकम टैक्स रिटर्न अगर आप रिटर्न भरना चाहते हैं, व्यू फाइल रिटर्न जो भरी हुई रिटर्न्स है वो आप देखना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखा देगा file five filing till date, आज तक आपने पांच इनकम टैक्स की रिटर्न भरी है, वो सारी की सारी दोस्तों ये देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिखा देगा कौन सी कब, एक बार में तीन आईटीआर दिखाता है। तो नेक्स्ट जाएंगे तो दो आईटीआर अगले में दिखा देगा। तो इस तरह से दोस्तों पांच आईटीआर आपने भरी है, एक पेज के अंदर आपने छः रिटर्न्स देखनी है तो आप वो भी देख सकते हैं। बैक आने के बाद में दोस्तों आप देखेंगे तो छः के छः रिटर्न आपको एक ही पेज में दिखा दी जाएगी। अब दोस्तों कोई भी आईटीआर आपने कहीं पे यूज़ करनी है तो आईटीआर की रिसीट होती है, वो फर्स्ट पेज का जो itr acknowledgement बोलते हैं वो आपका होता है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, सिंपली सेव कर देना है। सेव करने के बाद जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिए itr acknowledgement आपका यहाँ पे आ जाएगा। जब तक आप आईटीआर को भरते नहीं हैं तो वो आईटीआर का फॉर्म रहता है और भरने के बाद वेरीफाई करने के बाद में वो acknowledgement हो जाएगा।
एक तो आपका acknowledgement हो गया दोस्तों। इसके साथ में ही आपको acknowledgement के साथ में ही अगर आपको उसको डिटेल में जाना है कि उसके साथ में आपकी क्या इनकम वहाँ पे दिखाई गई है, तो ये देखिए इसके बाद में डाउनलोड फॉर्म पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो एक डिटेल के अंदर फॉर्म आपका और ओपन हो जाएगा। उस डिटेल में डाउनलोड हुए फॉर्म को आप देख सकते हैं, ये काफ़ी पेजेस का होता है। ये देखिए 68 पेजेस का है। बिजनेस की इनकम है, I T R 3 है, तो ये बहुत डिटेल के अंदर जाता है। तो सारी की सारी डिटेल आप इस तरह से अपनी I T R की देख सकते हैं। एक्सपोर्ट टू एक्सेल पर क्लिक करेंगे आप तो आपकी एक एक्सेल की फाइल खुल जाएगी दोस्तों। उसको जैसे आप ओपन करेंगे तो आपका असेसमेंट ईयर, कौन से साल की रिटर्न भरी है, आपका I T R original है या आपकी जो I T R very अपने आपने रिवाइज की है, कौन सी I T R आपने भरी है, 1 2 3 4 5, उसका acknowledgement नंबर क्या है, आपने खुद भरी है, कितनी तारीख को भरी है और कौन से सेक्शन में भरी है दोस्तों। 139(4 होता है बिलेटेड और 139(1 होता है आपकी जो नॉर्मल ड्यू डेट में भरी है। तो इस तरह से आप अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न देख सकते हैं कि कौन सी रिटर्न कब भरी थी, क्या उसका acknowledgement है, क्या उसका फॉर्म है। बहुत सारे केस में दोस्तों हमें जैसन की भी ज़रूरत पड़ती है। I T R Jason को जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक ये कोडेड सी फाइल खोल देगा। इस जैसन की फाइल को दोस्तों आप कहीं पे इंपोर्ट करना चाहते हैं, ऑटोमेटिकली किसी ब्राउज़र में, सिस्टम में आप देना चाहते हैं तो वहाँ पे वो यूज़ कर सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और भी इस तरह के कंटेंट के लिए आप हमें फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।